हेलो दोस्तों, बॉस ऑफ इंडियन SHARE BAZAAR में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम एक ऐसे डेट फ्री, ओके, ना तो शॉर्ट टर्म बोरोइंग है ना लॉन्ग टर्म बोरोइंग है, बिल्कुल debt free, okay, small cap company है, इससे रिलेटेड एक शेयर है, उससे रिलेटेड हम बातें करने वाले हैं। ओके, और पिछले एक साल में उन्होंने हंड्रेड परसेंट के रिटर्न दिए हैं, तो आइए उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे, बैलेंस शीट देखेंगे, थोड़ा बहुत FUNDAMENTAL ANALYSIS करेंगे, सब चीज़ देखेंगे। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। बट बिफोर that मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप हमारे channel boss of India SHARE BAZAAR को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए फ्रेंड्स फैमिली के साथ, ताकि इस तरीके की बेहतरीन वीडियो आपको मिलती रहे SHARE BAZAAR से रिलेटेड। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो मैं आपको पहले रिटर्न्स दिखाना चाहता हूँ। आज की डेट में ज़रूर इसमें नेगेटिव घाटा दिखाई दे रहा है, बट लॉन्ग टर्म का प्रोस्पेक्ट रखेंगे तो हमेशा आपको प्रॉफिट में ही दिखाई देगा अच्छी कंपनीज। तो वन वीक का देखिए thirty four, okay, one month में thirty five, okay, three months में लगभग नाइन्टी फोर परसेंट के रिटर्न, और वन ईयर में देखिए लगभग वन जीरो थ्री, मतलब हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न, ओके, इस कंपनी ने दिए है। ज़्यादा टाइम इस कंपनी को लिस्ट हुए हुआ नहीं है, ओके, बट जैसे कि आपको बताना चाहता हूँ, कोविड की वजह से इन कंपनीज़ को बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ है। और कोविड की जैसे आपको दिखाई दे रहा है कि डेली इंक्रीज, डेली सत्तर पचहत्तर अस्सी लाख हज़ार कोविड के मरीज़ आ ही रहे हैं, तो डेफिनेटली इनका ये कंपनी को प्रॉफिट होना लाजमी है। और आइए इससे रिलेटेड और भी बातें कर लेते हैं। ये तो हो गया आपको प्रॉफिट। तो इसके अलावा हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करते हैं, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में आपको बहुत अच्छी चीज़ दिखाई देगी, जो कि है प्रमोटर्स की holding. Majority of stake promoters के पास है लगभग sixty six point zero four, जो कि उन्होंने बढ़ाए है पॉइंट ज़ीरो थ्री परसेंट से उन्होंने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। Foreign investor seventeen point six seven percent की हिस्सेदारी रखते हैं, जो कि उन्होंने one point five one percent की हिस्सेदारी उन्होंने बढ़ाई है। तो foreign investor promoters as well insurance ने अपनी हिस्सेदारी वन पॉइंट थ्री परसेंट से बढ़ाई है, okay, and other D I S ने पॉइंट ज़ीरो सिक्स परसेंट से बढ़ाई है। बस म्यूचुअल फंड ने थोड़ी सी हिस्सेदारी अपनी घटाई है, जो कि सेवन पॉइंट नाइन थ्री है, और non institution five point nine बना है। जहाँ पर इंस्टीट्यूशन, जहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर को होना चाहिए वहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर है ही नहीं। कहाँ पर कितनी छः परसेंट से भी कम की हिस्सेदारी यहाँ पर होल्ड करते हैं। तो ये तो है पूरा प्रमोट, ये तो होल्डिंग की बात हो गई। और कंपनी की बैलेंस शीट के बारे में मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए बैलेंस शीट देख लीजिए, रिजर्व्स देखिए पहले कंपनी के रिजर्व्स की बात की जाए तो रिजर्व्स देखिए लगभग तीन सौ इक्कीस पॉइंट छः सात, ओके, लगभग three twenty one point six seven crore rupees के रिजर्व्स इस कंपनी के पास है। कंपनी मैंने ऑलरेडी स्टार्टिंग में बता दिया डेट फ्री है, तो किसी भी तरीके का लॉन्ग टर्म डेट नहीं है, as well as short term debt नहीं है। इन्वेस्टमेंट की बात की जाए तो कंपनी ने लगभग seventy like sixty nine point zero three crore rupees का करंट इन्वेस्टमेंट भी कर रखा है। और कैश एंड इक्विवेलेंट की बात की जाए तो कंपनी के पास लगभग साढ़े सात seven point three crore rupees का यहाँ पर कैश एंड कैश इक्विवेलेंट भी है। तो काफ़ी अच्छी बैलेंस शीट भी है और स्मॉल कैप कंपनी है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ स्मॉल कैप कंपनी में हमेशा रिस्क ज़्यादा रहता है, रिवॉर्ड भी ज़्यादा रहता है। भागेगी तो आपको पता है हंड्रेड परसेंट के रिटर्न दिए है, और गिरेगी तो भी अच्छे तरीके गिर सकते हैं। बट अभी मौका ऐसा है, कोई सर्कमस्टांसेस ऐसे है, ओके, सिचुएशन ऐसी है कि ये कंपनी भाग रही है और और अभी अभी ये कंपनी और ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करती हुई आपको नज़र आएगी। तो ये तो हो गया कंपनी के balance sheet. Okay, as well as dividend की बात की जाए तो क्या बेहतरीन दो दो बार डिविडेंड देता रहा। दो हज़ार अठारह में दो बार dividend, okay, fifty fifty twenty two hundred and fifty percent के रेट में इसने वो आपको दिए है, डिविडेंड दिए। बोनस स्प्लिट्स अभी कुछ हुआ नहीं है। ओके, एज वेल एज हम इसके यहाँ पर बात कर लेते हैं फिफ्टी टू वीक हाई की आज के परफॉर्मेंस की। तो देखिए आज के दिन ही लगभग ग्यारह सौ पचास का इसने फिफ्टी टू वीक हाई लगाया और फिफ्टी टू वीक लो की बात करते हैं तो लगभग चार सौ रुपये में ये शेयर तेरह मार्च को मिल रहा था। QUANTITY की बात की जाए तो आज भी तेरह परसेंट की QUANTITY उठाई उठाई गई है इस कंपनी में। और कंपनी इन्फॉर्मेशन की बात की जाए तो share holding patterns already I have discuss with you. दो हज़ार नौ उन्नीस में दो बार dividend, okay, interim and final dividend, okay, बीस रुपये एंड पाँच रुपये का, पाँच पाँच रुपये का दो हज़ार अठारह में। और और कोई भी कंपनी का ऊपर कोई भी किसी भी तरीके का प्लेज नहीं है, किसी भी तरीके का कर्ज नहीं है, जो कि एक अच्छी कम बात है इस कंपनी की। और तो कंपनी का नाम के बारे में आ जाते हैं। कंपनी के बारे में तो एक कंपनी का नाम है Thyrocare technology limited. Okay, tech Thyrocare company का नाम है। ओके, और लैब से रिलेटेड ये काम करते हैं, मतलब टेस्टिंग से रिलेटेड ये काम करते हैं कोरोना के। और काफ़ी मुंबई बेस्ड कंपनी है। ओके, नवी मुंबई में हेडक्वार्टर है, तो काफ़ी जो मुंबई में ही यहाँ पर मरीजों की संख्या ज़्यादा है, तो टेस्टिंग ज़्यादा हुई है। ओके, एज वेल एज इसने अभी कुछ टाइम में ही कैलकाटा में, ओके, I think Bangalore में, एज वेल एज दिल्ली में अपने और भी ज़्यादा सेंटर्स ओपन कर लिए हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात भी है। तो एग्रेसिवली काम भी कर रही है कंपनी। फाइव डेज़ का परफॉर्मेंस देख लीजिए। Okay, six seventy four rupees पे फाइव डेज़ पहले, और अभी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास शेयर चल रहा है। वन मंथ का परफॉर्मेंस देख लीजिए। ओके, आज के दिन में ज़रूर पाँच परसेंट की गिरावट हुई है, नो डाउट। ओके, बट हमें लॉन्ग टर्म देखना है तो आप देखिए ईयर टिल डेट कोविड में कंपनी गिरी थी। ओके, फोर हंड्रेड के लगभग आई थी, मैंने आपको पहले ही बता दिया था, फिफ्टी टू वीक लो। और अभी देखिए कंपनी ने क्या बेहतरीन रिजल्ट पेश करे। कंपनी को ज़्यादा टाइम हुआ नहीं है, पाँच साल की भी हिस्ट्री नहीं है। ओके, फर्स्ट जैन, तो देखिए एक मिनट, यहाँ पर ये अपडेट नहीं हुआ है अभी। तो आपको बताएं दो हज़ार सोलह में ये कंपनी आई थी और उसके बाद दो लगभग कंसोलिडेशन फेज में चल रही थी इसी रेंज में, और फिर उसके बाद जो ये भागी है कोविड के रीज़न से, तो काफ़ी बेहतरीन अच्छे रिजल्ट इसने पेश करे हैं अपने शेयर होल्डर को। तो आपको बताना चाहता हूँ कि आप इस तरीके की कंपनीज़ में थोड़ा सा ध्यान दीजिए। डेट फ्री कंपनी है, थोड़ा बहुत पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी एक बार कंसल्ट कर लीजिएगा, क्योंकि शेयर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा भाग चुका है। ओके, जैसे कि आप देख ही रहे हैं यहाँ पर।
किस तरीके से शेयर ने इस जंप लगाई है इस इस दौरान तो काफ़ी जंप लगाई है। उन्नीस जून से लेके अभी देखेंगे तो सत्तानवे परसेंट के रिटर्न, मतलब तीन महीने के अंदर ही अंदर इसने इतने सत्तानवे परसेंट के रिटर्न, अट्ठानवे परसेंट के रिटर्न इसने दे दिए। तो आपसे बताना चाहता हूँ, इस डेट फ्री कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है, तो इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। As well as risk reward ratio दोनों ही, रिस्क भी ज़्यादा है और रिवॉर्ड भी काफ़ी ज़्यादा है। रिवॉर्ड तो आपने देख लिया है, रिस्क अभी तक दिखा दिया। ज़्यादा टाइम इस कंपनी का हुए नहीं है, जैसे कि आपको पता चार साल की ही हिस्ट्री है, चार साल में भी सिक्सटी फाइव परसेंट के इसने रिटर्न दिए। तो इसके ऊपर नज़र बना के रख सकते हैं। और कोविड जैसे जैसे बढ़ेगा तो इन कंपनी को फ़ायदा होगा। तो ये बिज़नेस इनका पहले थायरोकेयर की जैसे नाम है तो पहले थायराइड से इनको ज़्यादा बिजनेस आता था, जो कि अभी नॉर्मल है। दिसंबर से शायद इनके जो प्रमोटर्स है वो कह रहे हैं कि दोबारा से बैक टू बिजनेस, वो जो पुराना बिजनेस था उसमें आ जाएंगे। एज वेल एज कोविड का तो इनका चल ही रहा है, जो कि टेस्टिंग से रिलेटेड इनका बिजनेस है, तो काफ़ी अच्छा इनको रिजल्ट मिला भी है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करिए, एज वेल एज हमारे channel boss of Indian share बाज़ार को फैमिली फ्रेंड्स शेयर के साथ अपना शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, बेल आइकन को दबाइए ताकि इस तरह की वीडियो मिलती रहे। एज वेल एज हमें सपोर्ट करिए ताकि हम ग्रो कर सके, और हम ग्रो करेंगे तो हम बहुत अच्छी वीडियो आपके साथ पेश करेंगे। तो thank you so much, God bless.